Good morning all of you. देखिएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पे अगर बात करें अपन आज vector ट्रिपल प्रोडक्ट, आपकी जो 13.5 एक्सरसाइज है उसके कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे पहले। Vector ट्रिपल प्रोडक्ट, देखिए क्या होता है vector ट्रिपल प्रोडक्ट। देखिए अभी तक अपन ने क्या क्या पढ़ा है, अपन ने पढ़ा है 13.1 में तो बेसिक पढ़ा है। क्या पढ़ा है? बेसिक। 13.1 में बेसिक पढ़ा है, उसमें क्या क्या आपने पोजीशन vector क्या होता है, पोजीशन vector क्या होता है, ठीक है, यूनिट vector क्या होता है, कौन सा vector, यूनिट vector क्या होता है, addition, subtraction, number of vectors, ठीक है, ये अपन ने पढ़ा था 13.1 में। 13.2 एक्सरसाइज की बात करते हैं अपन। 13.2 एक्सरसाइज में पढ़ा था अपन ने डॉट प्रोडक्ट। क्या पढ़ा था? Dot product. Dot product को स्केलर प्रोडक्ट भी बोलते हैं। उसमें देखिए ए डॉट बी पढ़ा था आपने, ए डॉट बी पढ़ा था, इसका मतलब ए का मैग्नीट्यूड, बी का मैग्नीट्यूड और साथ में कॉस थीटा। इसमें जो रिजल्ट आया था वो क्या आया था? Scalar quantity. क्या आया था? स्केलर। अपन ने पढ़ा था 13.3 एक्सरसाइज, उसमें क्रॉस प्रोडक्ट पढ़ा था। क्या पढ़ा था? Cross product. Cross product में क्या था? A cross B equal to A का मैग्नीट्यूड, बी का मैग्नीट्यूड, साइन थीटा और साथ में डायरेक्शन एन कैप। इसमें क्रॉस प्रोडक्ट के अंदर रिजल्ट आता है वो vector क्वांटिटी आती है, डॉट में आती है स्केलर, क्रॉस में आती है vector. 13.4 में क्या पढ़ा था? Scalar triple product. Scalar triple product, इसमें अपन ने कोप्लेनर की बात की थी अपन ने, ठीक है, क्या बात की थी? कोप्लेनर की बात की थी। स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट को लिखते हैं ए बी सी, लिखते हैं। स्केलर नाम से स्पष्ट हो रहा है, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट मतलब जो रिजल्ट आएगा वो किस में आएगा? स्केलर में। अब आज पढ़ रहे हैं vector ट्रिपल प्रोडक्ट, नाम से स्पष्ट हो रहा है कि जो इसका रिजल्ट आएगा, जो इसका रिजल्ट आएगा फाइनल, वो कौन सी क्वांटिटी आएगी? Vector क्वांटिटी आएगी। क्या आएगी? Vector quantity. डॉट में स्केलर, क्रॉस में vector, scalar triple product में स्केलर, vector ट्रिपल प्रोडक्ट में vector. दो में तो आ रही है स्केलर क्वांटिटी, दो में आ रही है vector क्वांटिटी। अब देखिएगा A B and C are three vectors, then A cross B cross C is called scalar. Sorry, scalar नहीं आएगा यहाँ पे, सॉरी स्केलर नहीं आएगा, क्या आएगा? vector आएगा। यहाँ पे क्या लिखोगे आप? थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, यहाँ पे क्या लिखोगे आप? स्केलर की जगह क्या लिखोगे आप? vector लिखोगे। क्या लिखोगे? vector. ध्यान रखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे ये वर्ड चेंज हो गया है, स्केलर को क्या लिख लो आप? vector लिख लो, vector, ठीक है। A cross B is called vector triple product. अब देखिएगा यहाँ पे ए क्रॉस बी क्रॉस सी का फॉर्मूला क्या होता है। देखिए कैसे याद करने का तरीका कैसे होगा। जो ये यहाँ पे दो vector के साथ क्रॉस है ब्रैकेट में, इस ए का दूर वाले के साथ डॉट करवा दो, ए डॉट सी। अब बचा कौन सा? बी वाला। अब इस ए का पास वाले के साथ डॉट करवा दो, ए डॉट बी, बचा कौन सा? दूर वाला। वापस देखिएगा, इस ए का दूर वाले के साथ डॉट करवाया, ए डॉट सी, पास में कौन है? बी है। ए का पास वाले के साथ डॉट करवाया, पास दूर कौन बचा? सी। आ गया समझ में? बीच में किसका चिन्ह आएगा? माइनस का। अब जैसे मान लो ऐसे आ गया, अब बी का पहले दूर वाले के साथ बी डॉट सी, कौन बचेगा? ए बचेगा। बी का पास वाले के साथ बी डॉट ए, कौन बचेगा? सी बचेगा, माइनस बीच में लगाएंगे। ऐसे ही पी का आर के साथ डॉट बाहर क्यू आएगा, फिर पी का क्यू के साथ बाहर कौन आएगा? आर आएगा। ऐसे ही अब देखो यहाँ पे थोड़ा सा उल्टा कर दिया मैंने, यहाँ पे क्या कर दिया? ए क्रॉस बी अंदर है, ठीक है। पहले सी का दूर वाले के साथ, मतलब ए डॉट सी, अरे आएगा ना, सी का दूर वाले से ए डॉट सी, कौन बचा? बी। अब सी का पास वाले के साथ, पास में कौन है? बी, बी डॉट सी, बाहर कौन आएगा? ए आएगा, ठीक है। तो मैंने क्या लिखा? Vectors A cross B cross C is a vector perpendicular plane of the vector A and B cross C. कहने का मतलब जो आपके पास ये vector आया है वो इस vector के और जो इन दोनों vector से एक vector बनेगा उन दोनों vector के क्या है? परपेंडिकुलर आएगा। ये vector और इन दोनों vector से जो vector बनेगा इन दोनों vector के क्या होगा? परपेंडिकुलर। क्यों? क्योंकि क्रॉस प्रोडक्ट में हमेशा जो vector होता है वो परपेंडिकुलर ही आता है, ठीक है। इसके भी परपेंडिकुलर और इसके भी परपेंडिकुलर। क्या बात समझ में आ गई क्या? एक चीज़ और मैंने लिखी है, ए क्रॉस ये इक्वल नहीं हो सकता, A cross B cross C not equal to A cross B C. तो ध्यान रखिएगा जो पहले पेज में आज मिस्टेक हुई है, ये स्केलर की जगह आप क्या लिखोगे? vector लिखोगे। अब देखिए आ जाओ थर्टीन पॉइंट थर्टीन पॉइंट फाइव एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। एक्सरसाइज कौन सी है? Exercise thirteen point five, question number first. Find the value of A cross B cross C if A की वैल्यू दे रखी है, बी की वैल्यू, सी की वैल्यू। देखिए सोल्व करने का तरीका कैसे होगा। पहले अपन फॉर्मूला लिखेंगे, ए का दूर वाले के साथ ए डॉट सी, पास में कौन रहेगा बी, माइनस ए का पास वाले के साथ ए डॉट बी, ए का पास वाले के साथ ए डॉट बी, दूर कौन रहेगा सी रहेगा। ठीक है, अब कैसे करेंगे इसको, पहले अपन ए डॉट सी निकालेंगे। ए डॉट सी का मतलब ए vector लिख दिया, सी vector लिख दिया, दोनों का डॉट प्रोडक्ट खुद का खुद से होगा। थ्री आई का माइनस आई से माइनस का थ्री, माइनस का जे का प्लस जे से माइनस का वन, के का थ्री के से थ्री आ जाएगा। सोल्व करने के बाद कितना आ गया minus one. A dot C निकाल लिया अपन ने, अब क्या निकालेंगे A dot B. A dot B, A की वैल्यू रख दी, बी की वैल्यू खुद का खुद से होगा, थ्री आई का आई से थ्री आएगा, माइनस जे का थ्री जे से माइनस का थ्री आएगा, के का माइनस के से माइनस का वन। सोल्व करने पर कितना आया माइनस का वन आ गया। आपके पास फॉर्मूला क्या था, A cross B cross C, A dot C, ये फॉर्मूला था। ए डॉट सी की वैल्यू माइनस वन, बी की वैल्यू पूरी रख दी, ए डॉट बी की वैल्यू कितनी आई थी माइनस वन, और सी की वैल्यू पूरी रख दी। अब क्या किया, माइनस वन से इसको क्या कर दिया मल्टीप्लाई कर दिया अंदर, तो ये आ गया। अब माइनस माइनस ये क्या हो गया प्लस, और ऐसा का ऐसा सोल्व कर लिया इसको। सोल्व करने के बाद रिजल्ट आया ये। अगला क्वेश्चन देखो, ए दिया हुआ है, बी दिया हुआ है, सी दिया हुआ है, ए दिया हुआ है, बी दिया हुआ है, सी दिया हुआ है, ये आपको कैलकुलेट करना है। A cross B cross C formula लिख दिया। सबसे पहले ए डॉट सी निकालेंगे, ए की वैल्यू रख दी, सी की वैल्यू रख दी, खुद का खुद के साथ होगा तो कितना आएगा, खुद का खुद के साथ होगा तो कितना आएगा देखो, टू का माइनस वन से साथ तो माइनस का टू आएगा, जे का प्लस जे के साथ प्लस का वन आएगा, माइनस का थ्री के प्लस का बारह आएगा। सोल्व करने के बाद कितना आ गया, माइ प्लस का ग्यारह आएगा। ठीक है, देखो ये प्लस का ग्यारह आ गया। ऐसे ए डॉट बी निकालेंगे वो माइनस का थ्री आ जाएगा। फॉर्मूले में सेट करेंगे, फॉर्मूला क्या है A cross B cross C, A dot C की वैल्यू ग्यारह, बी की वैल्यू रख दी, ए डॉट बी की वैल्यू माइनस तीन, सी की वैल्यू रख दी। सोल्व करने के बाद जो रिजल्ट आएगा वो ये आएगा। अगला क्वेश्चन देखो, प्रूफ that करना है अपने को, आपको प्रूफ क्या करना है देखो, A cross B cross C not equal to A cross B cross C. ठीक है, पहले अपन ए दिया हुआ, बी दिया हुआ, सी दिया हुआ है, मैं एक प्रूफ कराऊंगा, दूसरा आपको करना है। ठीक है, मैंने क्या किया, एल एच एस लिखा, एल एच एस का फॉर्मूला लिखा। अब क्या चाहिए आपको, ए डॉट, सबसे पहले मैंने लिखा नाउ ए डॉट सी, अब मैंने डायरेक्ट सोल्व कर लिया है ए डॉट सी को। कैसे सोल्व करेंगे डायरेक्ट देखो, ये ए है, ये सी है, टू आई को माइनस आई से माइनस का टू, फाइव जे को माइनस टू जे से माइनस का टेन आएगा, टेन अब माइनस देखो, पहले आया माइनस का टू, फिर माइनस का टेन, अब माइनस सेवन के को माइनस प्लस का ट्वेंटी वन, सोल्व करने के बाद कितना आएगा? नौ आएगा। कितना आएगा? नाइन। देखो नाइन आ गया। ऐसे मैंने ए डॉट बी को भी डायरेक्ट सोल्व करके लिख दिया है, ठीक है। फॉर्मूले में सेट किया, A cross B cross C, A dot C की वैल्यू नाइन, बी की वैल्यू ऐसी की ऐसी, माइनस ए डॉट बी की वैल्यू सेवन, सी की वैल्यू ऐसी की ऐसी। सोल्व करने के बाद रिजल्ट क्या आया? सोल्व करने के बाद रिजल्ट आया माइनस का twenty I, fifty J plus का थर्टी के के। ये इक्वेशन क्या आ गई? फर्स्ट आ गई। अब आर एच एस लेके चल रहा हूँ। आर एच एस देखो क्या आपका, आर एच एस आपका A cross B cross C, पहला दूर वाले के साथ ए डॉट सी, पास में कौन है? बी है। फिर सी का बी के साथ, सी का बी के साथ आ गया बी डॉट सी। अरे ए डॉट सी आएगा, फिर क्या किया मैंने, इस सी को दूर वाले के साथ डॉट करवा दिया, फिर कौन आएगा? बी आएगा। फिर सी को पास वाले के साथ करवाया, बी डॉट सी आएगा, फिर दूर वाला कौन आएगा? ए आएगा। ए डॉट सी की वैल्यू निकाल ली, ये ए डॉट सी चाहिए तो ए डॉट सी की वैल्यू अपने पहले निकाल ली थी। अरे ए डॉट सी की वैल्यू तो अपने ऊपर निकाल दी, ऊपर निकाली थी ए डॉट सी की वैल्यू कितनी आई थी? नाइन आई थी। तो मैंने डायरेक्ट लिख दिया यहाँ पे ए डॉट सी की value nine, A dot C की वैल्यू नाइन आ गई, ए बी डॉट सी निकाल लिया, फॉर्मूले में सेट कर दिया। फॉर्मूले में सेट करने के बाद वैल्यू आई ये वाली आई वैल्यू। आप मेरे को बताओ इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन सेकंड इक्वल है क्या? From equation first and second दोनों चीज़ इक्वल है नहीं है, ठीक है। ऐसे आपको सेकंड वाला प्रूफ करना है खुद को, ए दिया हुआ, बी दिया हुआ, सी दिया हुआ है। सेकंड का सेकंड आपको खुद को करना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिएगा, prove that A cross B cross C equal to A dot C B minus A dot B. सबसे पहले क्वेश्चन फर्स्ट दिया हुआ है, इसमें भी दो पार्ट है, मैं एक पार्ट बताऊंगा, ठीक है। एल एच एस लिखा मैंने, A cross B cross C. देखिए इस क्वेश्चन में फॉर्मूले को ही प्रूफ करना है, किसको प्रूफ करना है? फॉर्मूले को ही प्रूफ करना है, ठीक है। तो यहाँ पे A cross B cross C, A ऐसा का ऐसा, बी क्रॉस सी को देखिए कैसे लिखा, पहले आई जे के डिटर्मिनेंट मेथड से किया, कौन से मेथड से? डिटर्मिनेंट मेथड से किया है। इसको फॉर्मूले से क्यों नहीं किया, कि फॉर्मूला तो प्रूफ ही करना है। अगर आप इसको ये लिख दोगे तो फिर प्रूफ क्या किया आपने? अगर यहाँ पे आप ये वाला फॉर्मूला लिख देते तो फिर प्रूफ क्या करते आप? ऐसे नहीं करना है, एल एच एस को दूसरे तरीके से सोल्व करना है। ए की वैल्यू ऐसे कैसी, बी क्रॉस सी में क्या है, क्रॉस प्रोडक्ट करवा रहे हैं। थर्टीन पॉइंट थ्री एक्सरसाइज में क्रॉस प्रोडक्ट कैसे पढ़ा था, पहले आई जे के, पहले आई जे के, अब बी के कंपोनेंट पहले ये लिख दिया बी के कंपोनेंट। देखो बी के कंपोनेंट क्या है, टू माइनस वन वन, फिर किसके कंपोनेंट, सी के कंपोनेंट। अब ये ऐसा का ऐसा, ये ऐसा का ऐसा, और इसको डिटरमिनेंट मेथड से सोल्व कर लिया। कौन से मेथड सोल्व कर लिया, डिटरमिनेंट मेथड से। कैसे किया, पहला आई ऐसा का ऐसा, माइनस वन को माइनस वन से मल्टीप्लाई किया प्लस का वन, बीच में माइनस आता है, वन को थ्री से थ्री आ गया। फिर माइनस का जे आएगा, टू को माइनस वन से मल्टीप्लाई करूँगा माइनस का टू आएगा, फिर बीच में माइनस आता है, वन को वन से किया वन आ गया। ऐसे लास्ट में प्लस का क्या आएगा, ये सिक्स आ गया, वो माइनस का one minus minus plus. Solve करने के बाद ए क्रॉस ये आ गया, ए की वैल्यू ये रख दी और ये वैल्यू थी। अब ये vector और ये vector बीच में क्या करवा रहे हैं, क्रॉस करवा रहे हैं। जब दो vector को क्रॉस करते क्या लिखते हैं, पहले आई जे के के पहले वाले के कंपोनेंट दूसरे वाले कंपोनेंट। इसको सोल्व करने के बाद वैल्यू क्या आई, थर्टीन आई माइनस का थ्री जे प्लस का फाइव के। आर एच एस क्या आपका, ए डॉट सी बी और A dot B C. A dot C का मतलब ए और डी, ए और सी को डॉट करवा दिया, ये आ गया। बी की वैल्यू ये माइनस ए डॉट बी को डॉट करवाने के बाद ये आ गया सी ए। सोल्व किया इसको, सोल्व करने के बाद वैल्यू ये आ गई। इसका दोनों चीज़ क्या है, इक्वल है, तो ये आपका क्या हो गया, प्रूफ। अब इसका सेकंड पार्ट आप खुद करोगे, ठीक है। तो कल मैं ये चैप्टर ख़त्म कर दूंगा। आपका परसों टेस्ट है Mathematics का, थर्टीन चैप्टर का। बढ़िया तरीके से आप पढ़ाई कीजिएगा, एग्जाम्पल सहित सब कुछ। आज के लिए बस इतना ही काफ़ी, thank you.